तो सबसे पहले हम पिक्तोरियल को समझते हैं कि पिक्तोरियल इस क्या होता है पिक्टोरियल इस कीज़ को पिक्चर्स या फिकिसी सिंबोल के तो समझाना उसी को हम वोते हैं प्क्टोरियल रिप्रेजन्टरिशन है जैसे पहलेवाले इसके परिस में पर मेंziękchnya था ता कि हम सिंबोले का यूज्स करते हैं तो उसी इस टाइप से pictorial होता है, तो representations of numerical data by using pictures and a symbol is called a pictorial graph. मतलब अब जो numerical data होते हैं, जो हमारे numbers होते हैं, उसको pictures के दुरू या फो symbols के दुरू represent करते हैं. Pictorial graph is a simplest way of representing a given information by a making use of simple pictures and symbols. मतलब को उसी भी information को अगर हमको ही present करना है, तो pictorial graph के तुँ easily उसको हम कर सकते हैं. तो आपको कुछ exercise के जो साम यह उसके तुब हम करेंगे, तो आपको easily समझगा जाएगा. Page number 109 पे का जो first question यह हो मैं आपको explain कर रही हूँ. Question number first. ठीक है? The foreign pictography present number of books are different subject way available in a library. तो एक pictograph बनावा है different subject की books का, उसमें उन्हेंने book को भी draw किया है, symbol की तुँ. तो वो आप देखें इसमें कि किस type से उन्हें draw किया है, पहले सबसे पहले आपको draw बता रही हूँ. सबसे पहले जो है mathematics subject की book है. Mathematics है, उसके बाद में आपको आता है English subject. यह English, फिर है Hindi, फिर साइन्स, फिर है computer. यह different different subject की जो है books है, library में, और फिर इसके बाद में उन्हों पित्तो ग्राफ के थूँ उन्होंने, पित्तो ग्राफ बना रहा था है, इसका हर book का एक symbol, जो subject जो है उसका एक symbol हुआने draw किया रहे है, यहाँ पर मैं आपको draw करके बताती हूँ. देख्या, सबसे पहले mathematics की 1, 2, 3, 4, 5, 6 book उन्होंने गवाई है, 1, 2, 3, 4, 5, and 6. इसको अबागे तक प्रीम प्रीश कर सकते हैं, उसके बाद में English की book बना रखे होने, यह मैंने book बना दी, जितनी book उन्होंने बना ही है, इस book मैंने निया draw कर दी, उसके बाद इन्दी की book बना रखे होने, इन्दी की book बने, उसके बाद बना रखे होने, उसके बाद आती है आपकी computer की book, यह स्काइब से pictograph आपको बना रखे हैं, उन्होंने क्या बोला कि जो one book रिप्रेजेंट टेंग बुक, जो जो symbol है, बुक नहीं माल सकते हैं पन्दूब, पिक्तोग्राफ बना रखे हैं, यह पिक्तोग्राफ बना रखें, तो क्या बना रखे, pictograph बना रखे subject वाई, तो one जो है, अगर आपका जो इता फॉलए, pictograph रिप्रेजेंट नमबर आपको, यह नमबर आपको उसको रिप्रेजेंट कर रहा, pictograph आपका, तो यह जो one symbols बना हुआ है आपका, यह जो one symbols है, जिसके मुझमें अन्दर कह रिखाता, C, रिप्रेजेंट टेमुच, किक्यों बुख को सी रिप्रेजेंट कर रहा है? टेमुच, किक्यों, 1, this symbol represents 10 books हर बूप के उपर उन्हे लिखाका है तो यह जो 1 symbol से यह 10 books को आपको डिप्रेजेंट करना है मतलब अगर आप एक एसाफ ड्राउ करते पिक्टोग्राफ तो इसके एक्वल होगा 10 books के एक्वल होगा Is that clear? और इसके जो हमको कुछ इस जो आपकी बुक में लखे तो मैं आपको यहांपर ढूर करते हैं ऑनकर राइट करते हैं फार्स्ट जो है आशब दर फॉलेंगी First, Which subject has maximum number of books and how many? वजलना कोन से subject की book सबसे maximum है? Maximum में सबसे ज़ादा है और वो कितनी है? तो अबर अब पित्रोग्राफ को देखते हैं, तो साइन्स की book का पित्रोग्राफ सबसे बढ़ा गया है तो हम देख सकते हैं कि यो साइन्स subject की book सबसे ज़ादा है क्या लिखेंगे आप इस सब्सक्राइब सबसे बड़ा है तो साइन्स मेग्जीमम नमबर आप हो मेग्जीमम मतलब सबसे जादा किसे बिचाना किसका पिच्टो ग्राफ सबसे बड़ा गया है मेग्जीमम नमबर आप बुक्स सबसे पहली लाइन में लिख दी कि साइन्स की बुक जादा है और हाउमेनी इतनी जादा है तो अपर क्या लिखेंगे कि वन सिंबॉल सिंबॉल तो कितनी बुक हो रही है तेन बुक्स हो रही है यह आपको गिवन में लिखा हो है कि वन सिंबॉल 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 तो कितनी बुक्स हो रही है तेन बुक्स हो रही है तो नमबर आप बुक्स नमबर आप बुक्स कितनी हो जाएगी यह टोटल किते है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 अब मल्टिप्लाइ 10, मतला 70 बूस, इतनी ही पुखसेंगे, आगया समझ में कैसे करने हैं आपको, पेले ये काउंट करो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, मतला 7 सिंपोल है, तो 7 मल्टिप्लाइ 10 से मल्टिप्लाइ कर देंगे, 17 सा 70, तो ये कितना आ जाएगा आपका, 70 ब हसी लगलसा काउसा कर इकरने, विस सब्जेक्ट है, सी मीनिमम मतला सब से कम, मिनिमम का मतलब होता है, सब से कम, अब किसका ठीकोग्राफ सबसे चोटा आए, हिंदी का, हिंदी का पुक्तोग्राफ आपको देखो, यहां पर ये खतब हो गया है, लास्थ हो गया है, तो Hindi subject has Hindi subject has minimum minimum number of books Hindi subject has minimum number of books कितनी है? कितनी है Hindi की पिक्टोरा पार्ट? 2, 3, 4 ठीक है? तो आपकी लिखोगे number of books number of books equal to 4 multiplied 10 मतला 4 अप्रेंजा 40 40 books है इसकी books है इसकी 40 books है इसकी 40 है इसकी इसकी फोर्टेंजा मोरा उसके विए थर्ड आदा है C वाला पार्ट इसका Are there are any subject ठेलिक equal number of books? Which are they? क्या कोई इसी book है कि जिनके numbers equal? तो आप देखो इस पिक्टोग्राफ में कि कोई इसी book आ रहे है कि जिसके numbers equal आ रहे है देखो mathematics की book 1, 2, 3, 4, 5, 6 इस पिक्टोग्राफ है computer में 1, 2, 3, 4, 5, 6 computer में mathematics की book ऐसी है जिनके पिक्टोग्राफ सेम आ रहे है ठीक है? तो आपका लिखे कि जिनके यसे यार रहे है यार देखो इस सब्चेक्ट हे भी कि इके बन नंबराओं होगो तो यस पिलाए लाइन क्या लिखकोगे यस answer क्या जाएगा यस कोई सी book है? mathematics mathematics and computer computer, subject, heavy, equal number of books, equal number of books, इक्वल नंबर में कित्ती बुक हैं, रेको 1, 2, 3, 6, 6 है, तो मुटिप्लाइ किसे कर देखे हैं, 6 स्मुटिप्लाइ 10, मतला दोनों की कित्ती बुक्स हैं, आपके पार 60 बुक्स हैं, दोनों की बुक्स सेमें 60 60 बुक्स, ठीक है, अब D बात आता है, how many books are available for English, English के लिए कितनी पार 60 बुक्स हैं, तो इंग्लिश, 1, 2, 3, 4, 5, तो आप इंग्लिश के लिए क्या करोगे, इसको मैं फॉर्स पुझो रहे हैं, इनने राट किया, इसको मिटाने हुए, यहां पे राट कर देखे हुए, इंग्लिश के लिए, D बात आता हैं, इंग्लिश, तो how many books are available for English, तो number of books, number of books, for English, पित्तो रहां करों इंग्लिश के, 1, 2, 3, 4, 5, 5 multiply 10, 50 books, 50 English के लिए, 50 books, यह आपका question होगा, आपको समझ में आगया होगा कि हमको पित्तो ग्राफ को count करके answer right करना, कि एपकी? झाल, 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 झाल